शुभ अपराह्न बच्चों, हमारा नया पाठ चिट्ठी का सफ़र कल से ही शुरू हो चुका है। मैं आपको संचार के विभिन्न साधनों के चित्र, पाठ का पूर्व परिचय और सारांश भेज चुकी हूँ। उम्मीद है आप सभी ने उसे अच्छी तरह पढ़कर अभ्यास कर लिया होगा और जिन्होंने नहीं पढ़ा है वो अच्छी तरह से पढ़ लेंगे। बच्चे, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए यातायात के साधन जैसे बस, नाव, जहाज़ आदि का प्रयोग करते हैं। लेकिन व्यवहारिक जीवन में हम जब चाहें कहीं भी आना जाना नहीं कर सकते हैं। ऐसे में हम घर बैठे ही अपनी बातों को एक दूसरे को बता सकते हैं। तो बच्चे, जिन साधनों के द्वारा हम घर बैठे ही या कहीं से भी एक दूसरे के बातों को, देश विदेश की खबरों को या अन्य खबरों को जान पाते हैं, वह संचार का साधन कहलाता है। जैसा कि अभी हम सभी एक दूसरे से दूर हैं, फिर भी मोबाइल, कंप्यूटर, नेट आदि के द्वारा हम एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और एक दूसरे की बातों को जान रहे हैं और समझ रहे हैं। बच्चे, पुराने समय में राजा महाराजा संदेश वाहक, हरकारे, कबूतर आदि के द्वारा अपनी बातों को एक दूसरे तक पहुंचाते थे। उसके बाद चिट्ठी का दौर आया। तो बच्चे, चिट्ठी का सफ़र पाठ में चिट्ठी लिखने से लेकर चिट्ठी के पहुँचने तक के पूरे सफ़र का वर्णन है, जो कि हम सभी वाचन अभ्यास के द्वारा जानेंगे। आप मेरे द्वारा किए गए वाचन को सुनेंगे और फिर खुद से पढ़ेंगे। तो बच्चों, शुरू करते हैं वाचन कार्य। आप ध्यान से सुनेंगे। अपनी दस बारह साल की ज़िंदगी में तुमने कुछ पत्र तो लिखे ही होंगे। वे पत्र अपने सही पते और समय पर किस तरह पहुँचे होंगे, यह बहुत सी बातों पर निर्भर करता है। जैसे कि चिट्ठी किस स्थान से किस स्थान पर भेजी जा रही है, संदेश पहुँचाने की कितनी जल्दी है, तुमने पूरा और ठीक पता लिखा है कि नहीं, तुमने उस पर डाक टिकट लगाया है कि नहीं, आदि। अब प्रश्न यह उठते हैं कि आखिर चिट्ठी पर डाक टिकट लगाया ही क्यों जाए? पूरे और ठीक पते से क्या मतलब है? ज़रूरत पड़ने पर संदेश को जल्दी कैसे पहुँचाया जाए? स्थान बदलने से चिट्ठी के पहुँचने पर क्या असर पड़ता है? इनमें से कुछ सवालों के जवाब शायद तुम्हारे पास हों, खासकर तुम में से उनके पास जो डाक टिकट इकट्ठा करने का शौक़ रखते हों। इन सवालों के जवाब के लिए ज़रा नीचे दिए गए लिफाफे को गौर से देखो। दोनों पतों को दी गई जगहों पर लिखो। नीचे जगह दिया गया है, आपको उस जगह पर यह पता लिखना है। बच्चे, जैसा कि आप देख रहे हैं कि एक लिफाफे में केवल महात्मा गांधी जहाँ हो और वर्धा वर्धा गुजरात का एक जगह है, केवल इतना ही पता लिखा हुआ है, जबकि दूसरे लिफाफे में पूरा पता लिखा हुआ है। श्रीमान निदेशक महोदय, राष्ट्रीय शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद, अरविंद मार्ग अरविंद मार्ग, और उसके बाद पिन कोड दिया गया है one one zero zero one one. ये दोनों पते किस तरह से भिन्न हैं? गांधी जी को भेजे गए पत्र में पते की जगह लिखा है महात्मा गांधी, जहाँ हो वहाँ वर्धा, जबकि लिफाफे पर इमारत या संस्थान से लेकर शहर तक का नाम लिखा हुआ है। पते में सबसे छोटी भौगोलिक इकाई से शुरू करके बड़े की ओर बढ़े हैं। छोटे से, छोटी से बड़ी भौगोलिक इकाई का मतलब हुआ, यह हुआ कि घर के नंबर के बाद गली मोहल्ले का नाम, फिर गांव का नाम, फिर कस्बे, शहर के जिस हिस्से में है उसका नाम, या फिर गांव या शहर का नाम। शहर के नाम के बाद लिखे अंक को पिन कोड कहते हैं। हर जगह को एक पिन कोड दिया जाता है। यह सोचने लायक बात है कि आखिर पिन कोड की ज़रूरत ही क्या है। हमारे देश में अनेक ऐसे कस्बे, गांव, शहर हैं जिनके नाम एक जैसे हैं। पते के बाद पिन कोड लिखने से गंतव्य स्थान का पता लगाने में डाक छांटने वाले कर्मचारियों को मदद मिलती है और पत्र जल्दी बांटे जाते हैं। तो बच्चे किसी भी पत्र में पिन कोड लिखने से पता चलता है कि ये चिट्ठी किस देश के, किस राज्य के, किस शहर में, किस गली में, किस मोहल्ले में जाना है। तो जो डाक कर्मचारी है उसको पहले उस डाक की छटाई कर लेते हैं, एक एरिया के पत्र को एक जगह कर लेते हैं, एक एक जगह, उसके बाद फिर उसको लेकर के वो उसका डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं, घरों घरों में जा कर के बांटते हैं। तो ये छः अंकों का जो पिन कोड है उसके लिए हम आगे भी पढ़ेंगे। पिन कोड की शुरुआत 15 अगस्त 1972 को डाक तार विभाग ने पोस्टल नंबर योजना के नाम से की है। जाहिर है कि गांधी जी को मिले इस पत्र पर और उन्हें मिले और उन्हें मिले किसी भी पत्र पर पिन कोड नहीं लिखा गया है। पिन शब्द पोस्टल इंडेक्स नंबर का छोटा रूप है। देखो, पोस्टल पी इंडेक्स आई और नंबर इन, तो इससे हो गया पी आई एन पिन. किसी भी जगह का पिन कोड छः अंकों का होता है। हर एक अंक का एक खास स्थानीय अर्थ है। देखिए, अब जानेंगे आप कि पिन कोड का छः अंक जो है उसका क्या मतलब है। उदाहरण के लिए N C N C E R T को भेजे गए लिफाफे पर लिखा है one one zero zero one six.
छः अंक का है बच्चे ये, आप देख लीजिए। इसमें पहले स्थान पर दिया गया अंक यह बताता है कि यह पिन कोड दिल्ली, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, पंजाब या जम्मू कश्मीर का है। अगले दो अंक यानी दस यह तय करते हैं कि दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के उपक्षेत्र दिल्ली का कोड है। मतलब दिल्ली के अंदर जो और एरिया है और इलाका है उसका कोड है वो दस। अगले तीन अंक यानी ज़ीरो वन सिक्स दिल्ली उपक्षेत्र के ऐसे डाकघर का कोड है जहाँ से डाक बांटी जाती है। अब तुम्हारा स्कूल जहाँ पर है उस इलाके का पिन कोड पता करो, अपने इलाक अपने घर के इलाके का पिन कोड नंबर भी पता करो और ये पता करके बच्चे आप फिर देखेंगे कि आपका जो जैसे आठ लाख चौदह है शायद हम लोग जहाँ रह रहे हैं आठ लाख चौदह, तो उसी के अनुसार उसको आप समझेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि पहला अंक किस लिए है, दूसरा अंक किस लिए है और लास्ट का तीसरा अंक किसके लिए है। ये आप समझ गए कि किसी भी पिन कोड का पहला अंक जो होता है वो उस राज्य का होता है। बाद का दो अंक जो होता है उस राज्य के अंदर जो क्षेत्र आते हैं उसका होता है और बाद का तीसरा ऐसे डाकघर का होता है जहाँ से वह डाक बांटा जाएगा। पिन कोड की जानकारी डाकघर से भी प्राप्त की जा सकती है। डाकघरों में टेलीफोन डायरेक्टरी की तरह पिन कोड डायरेक्टरी भी होती है। तुम्हारे इलाके का पिन कोड तो तुम्हारे मोहल्ले में लगे लेटर बॉक्स पर ही लिखा होगा। प्रमुख शहरों जगहों के पिन कोड नंबर तुम्हें कहाँ कहाँ मिल सकते हैं। लेटर बॉक्स पे मिल सकते हैं, पोस्ट ऑफिस में मिल सकते हैं और भी जो अन्य संस्थान है, बैंक वगैरह, ये सब में भी पिन कोड की जानकारी हो सकती है। या पिन कोड की डायरेक्टरी अगर डाकघर में पिन कोड डायरेक्टरी है तो वहाँ से भी अलग अलग शहरों के और जगहों के पिन कोड की जानकारी हो जाएगी। टिकट संग्रह का शौक़ काफ़ी लोकप्रिय है। धीरे धीरे इसमें टिकट संग्रह के अलावा डाक से जुड़ी और भी बहुत सी चीज़ें शामिल हो गई है। इसको डाक टिकट का विज्ञान कहना गलत नहीं होगा। क्या तुम जानते हो कि इस विज्ञान को क्या नाम दिया गया है? पता करो और यहाँ पर लिखो। डाक टिकट संग्रह एक तरह का शौक़ होता है बच्चे, और बहुत लोग इसका एक एल्बम भी बनाते हैं कि तरह तरह के डाक टिकट जो उपलब्ध होता है उसको एक एल्बम की तरह उसको चिपकाते हैं और उसको अपने पास रखते हैं।
तो आप भी ये कर सकते हैं। आपके पास भी अगर कोई ऑफिशियल लेटर वगैरह या घर में कोई आता है तो उस पर जो डाक टिकट लगा रहता है उसको निकाल करके आप ले सकते हैं। या अलग अलग डाक टिकट का आपको चार्ट जो मिलता है अलग अलग चीज़ों के, हो सकता है डाक टिकट वाला भी चार्ट मिलता होगा तो उस, वो भी आप भी ऐसा करके एक एल्बम तैयार कर सकते हैं। तो हम लोग यहाँ से करते हैं। ये वाला जो था, किसी भी पत्र पर पिन कोड का इस्तेमाल नहीं किया गया था। हम, हम इसको जोड़ करके ये ये वाला सेंटेंस अब यहाँ शुरू हो रहा है। इस्तेमाल नहीं किया गया था। फ़र्क सिर्फ पिन कोड का ही नहीं है, समय के साथ डाक सेवाओं में भी निरंतर बदलाव और विकास होता जा रहा है। तो बच्चे पहले हम ये समझ लेते हैं कि गांधी जी के पत्र पर पिन कोड या एड्रेस जो होता है भौगोलिक इकाई के अनुसार गांव, गली, मोहल्ले, शहर, राज्य, इस तरह से क्यों नहीं लिखा था? क्योंकि गांधी जी बहुत जाने माने व्यक्ति थे, वो स्वतंत्रता सेनानी थे, पूरे देश में वो बहुत प्रसिद्ध थे, इसलिए वो का उनका कार्यक्रम का कब होता है, कहाँ होता है, वो किस समय कहाँ पर होंगे, यह लोगों को जानकारी रहती थी। पोस्ट ऑफ के विभाग को ये जानकारी होती थी, इसलिए उनके पत्र पर केवल महात्मा गांधी लिख देने से भी उनको पत्र पहुँच जाता था। अब आगे पढ़ते हैं बच्चे। बहुत पुराने समय में कबूतरों के द्वारा संदेश भेजे जाते थे। जब संदेशवाहक कबूतरों की बात हो रही है तो उन इंसानों की बात कैसे न हो जो ऐसे समय में डाक पहुँचाने का काम करते रहे। जब संचार और परिवहन के साहद साधन बेहद सीमित थे। बात हो रही है उन हरकारों की जो पैदल ही आम आदमी तक चिट्ठी पत्री पहुँचाने का काम करते रहे। राजा महाराजाओं के पास घुड़सवार हरकारे हुआ करते थे। राजा महाराजाओं के जो घोड़े पर बैठ कर के संदेश पहुंचाते थे उनको हरकारे कहते हैं, और जो ऐसे पैदल लेकर के संदेश लेकर जाता है वो संदेशवाहक कहलाता है। हरकारों को न सिर्फ हर तरह की जगहों पर पहुंचाना होता था, बल्कि डाक की रक्षा भी करनी होती थी। डाकू, लुटेरों या अन्य जंगली जानवरों की चपेट में आने का डर हमेशा बना रहता था। आज भी भारतीय डाक सेवा दुर्गम व पहाड़ी इलाकों तक डाक पहुँचाने के लिए हरकारों पर निर्भर करती है। जम्मू कश्मीर के लद्दाख खंड में पद्म, ज़ंस्कार जैसी कई जगह हैं जहाँ हरकारे डाक पहुँचाते हैं।
जहाँ पे और कोई जाने का साधन नहीं है, वहाँ हरकारे ही डाक पहुँचाते हैं। बहुत सावधानी से जाना पड़ता है उनको कि कोई जंगली जानवर या डाकू, चोर, लुटेरा उस पर हमला करके डाक संपत्ति को या उसको हानि न पहुँचाए, इसलिए बहुत जान को जोखिम में डाल करके उनको जाना पड़ता है। आजकल तो संदेश भेजने के नए नए और तेज़ साधन आसानी से उपलब्ध हो गए हैं। डाक बांटने में हवाई जहाज़, पानी के जहाज़ और जाने कौन कौन से साधन इस्तेमाल किए जा रहे हैं। डाक विभाग भी पत्र, मनी ऑर्डर के साथ साथ ईमेल, बधाई कार्ड आदि लोगों तक पहुँचा रहा है। आजकल तो बच्चे हर कुछ संचार के साधनों के द्वारा घर बैठे हमारे पास उपलब्ध हो जा, हो जाता है। कबूतर की उड़ान से लेकर के हवाई हवाई डाक सेवाओं तक का सफ़र दिलचस्प करने वाला ही है। सोचकर आश्चर्य होता है कि कबूतर जैसा पक्षी संदेश वाहक भी हो सकता है। कबूतर की कई प्रजातियाँ होती हैं और ये सभी संदेश लाने और ले जाने का काम नहीं कर सकती हैं। गिरहबाज और हुमर वह प्रजाति है जिसे प्रशिक्षित करके डाक संदेश भेजने के काम में लाया जाता है। आखिर कबूतर अपना रास्ता ढूंढ कैसे लेते हैं? उन प्रवासी पक्षियों के बारे में सोचो और पता करो कि वे कैसे सैकड़ों मील का रास्ता और सही जगह तय कर पाते हैं। तो कबूतर में गिरहबाज और हुमर प्रजाति की जो कबूतर होती है, कबूतरों में बहुत तरह की प्रजाति होती है, लेकिन हुमर और गिरहबाज जो होती है वही संदेशवाहक का काम करती है और उसको प्रशिक्षित किया जाता है, उसको इस काम के लिए ट्रेन किया जाता है, तो वो ऐसा कर लेते होंगे। उड़ीसा पुलिस खास तौर पर हुमर कबूतरों का इस्तेमाल राज्य के कई दुर्गम इलाकों में संदेश पहुँचाने के लिए कर रही है। कानून व्यवस्था, संकट और अन्य मौक़ों पर संदेश के लिए ये कबूतर बहुत ही उपयोगी साबित हुए हैं। कबूतरों को संदेश, कबूतरों की संदेश सेवा बहुत सस्ती है और उन पर खास खर्च नहीं आता है। इन कबूतरों का जीवन पंद्रह बीस साल होता है और आठ दस साल तक वे बहुत अच्छा काम करते हैं। स्वस्थ कबूतर एक दिन में एक हज़ार किलोमीटर तक का सफ़र कर सकता है। यदि कोई महत्वपूर्ण संदेश पहुंचाना हो तो दो कबूतरों को भेजा जाता है ताकि बाज के हमले जैसी अनहोनी स्थिति में भी दूसरा कबूतर संदेश पहुँचा दे। सोचिए बच्चे, ये पढ़कर लगता है कि उसको जो प्रशिक्षित करते होंगे कबूतरों को, उनकी कितनी बड़ी भूमिका है कि प्रशिक्षण पाकर ये कबूतर दुर्गम इलाके में संकट की घड़ी में संदेश पहुँचाने का काम करते हैं। हम बहुत पशु पक्षी हमारे बहुत काम आते हैं। जैसे कि आप देखते हैं कि जो कुत्ता होता है उसका उपयोग चोर को पता लगाने में और भी अन्य कामों के लिए पुलिस उसका उपयोग करती है। तो ये पशु पक्षी भी हमारे बहुत काम है, आते हैं। हमें हमेशा इनके लिए मन में दया भाव रखनी चाहिए और हमेशा जितना हो सके इनकी सुरक्षा का भाव रखना चाहिए। शायद यह पढ़कर तुम एक ऐसे कबूतर की कहानी पढ़ना चाहो जो दूसरे विश्व युद्ध में संदेश पहुंचाता था। उस कबूतर की कहानी नेशनल बुक ट्रस्ट से अंग्रेजी में छपी एक किताब में दी गई है। किताब का नाम है गे ग्रे ने, नेक। किताब का नाम है ग्रे नेक। बच्चे कभी ये देखूँगी अगर ये किताब, ये कहानी अगर नेट पर, गूगल पर उपलब्ध हुआ तो मैं आप लोगों को भेजूँगी। तो बुक नेशनल बुक ट्रस्ट से अंग्रेजी में छपी किताब में ये कहानी दी गई है। किताब का नाम है ग्रे नेक, जो कि इस किताब के हीरो का भी नाम है। अगर तुम हिंदी में पढ़ना चाहो, चाहते हो तो क्यों ना नेशनल बुक ट्रस्ट को पत्र लिखो कि वे इस किताब को हिंदी में भी छापे। यह रहा उनका पता, National Book Trust India, A five Green Park, New Delhi one one zero zero one six. तो बच्चे, हो सकता है अभी ये हमें गूगल पर भी उपलब्ध हो जाए। ये किताब तो बहुत पहले की लिखी हुई है, इसके लिए प्रयास किया जाएगा बच्चे। और अगर उपलब्ध हुआ तो आप भी पढ़ पाएँगे इस कहानी को, कबूतरों ने कैसे दूसरे विश्व युद्ध में सहायता की थी, ये चीज़ आप भी पढ़ पाएँगे। तो इस तरह से बच्चे इस पाठ का वाचन पूरा हुआ। आप इस पाठ को अच्छी तरह से पढ़ेंगे। इसमें एक चीज़ और यहाँ पे आया है कि इस विज्ञान को क्या नाम दिया जाता है पता करो। ये पता करके अगर पता चल गया तो मैं आपको बताऊंगी कि डाक का विज्ञान कहना गलत नहीं होगा। क्या तुम जानते हो कि विज्ञान को क्या नाम दिया गया है, मतलब डाक विभाग विज्ञान को क्या नाम दिया गया है? ये पता करने लायक बातें हैं, ये पता करेंगे हम लोग।
तो वाचन करने के बाद आप पाठ को शुद्ध शुद्ध उच्चारण के साथ बोल बोल कर पढ़ेंगे। एक एक शब्द पर उंगली रखेंगे और उसे बोल बोल कर पढ़ेंगे ताकि कुछ अशुद्धियाँ आपसे हो तो आपके घर में जो भी सदस्य होंगे वो आपको शुद्ध करवा देंगे। दूसरा काम बच्चे है, लिखने वाला है, पाठ के किसी आठ शब्द से वाक्य बनाएँ। केवल आठ शब्द कोई आप, ये शब्द आप पर निर्भर कर रहा है, आप शब्द खुद से चुनेंगे, लेकिन वाक्य जो बनाना है आपको वाक्य पाठ में से ही बनाना है। आप जो शब्द लेंगे पाठ से और उसी में से वाक्य बनाएँगे ताकि आपको पाठ का भी और अच्छी तरह से अभ्यास हो जाएगा। तो आज का काम इतना ही है बच्चे, आप इसको अच्छी तरह से कर लेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।